एलो दोफ्तों आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज की वीडियो में आपको बताने अला हूँ Realme 13 plus 5G में किस तरह से आप अपने मोबाईल में इस्प्लीड स्क्रीन चला सकते हैं इस्प्लीड स्क्रीन के लिए आजाना आपको अपने मोबाईल के सेटिंग में और चली चलते हैं mobile के setting में और ए रहा हमारे mobile का setting और setting को आपको open करने के बाद आपको slide करते हुए नीचे आना है नीचे आने के बाद आपको मिलेगा smart feature तो चली हम आगे special feature, special feature के file में आजाना है यहां पर click करने के बाद आपको मिलेगा split view क्लिक कर लेना क्लिक करने के बाद इस तरह से आपका setting off मिलेगा तिसको on करने के बाद आपको आ जहने अपने Harmon nadal कि आने के बाद किस तरह से split चालाने ज़िए क्या कर का चलू कर लिज you aby इस तरह से वाटत सारी चालू कर fortIFyaнова पर टच कर दीजिए उसके बाद आप एक और कोई भी अप्लिकेशन पर टच करके चालू कर दीजिए तो चलिए एक और मैं क्या करता हूं फेस्बुक चालू कर देता हूं यह तो मैं क्या कर देता हूं मैं क्या चालू कर दे रहा हूं तो इस तरह से आपका दो स्क्रीन चलना सुरू हो जाएगा उपर फिलाल चलघा हमारा वाटसब चल रहा है और नीचे मेक्स स्प्लीट चल रहा है मेग करते हैं यहाँ पर फिलाल 08 को कट करते शार ऩवे स्तरह से आप नीचे दो फायल स्वाilt मेरा मेज्ट व्लेट और ऊपर व्ट्स अप से चेटिंग कर सकते हैं नीचे वीडियो देखना है या तो फेस्बुक चलाना है तो आप फेस्बुक भी चला सकते हैं कोई भी दो अप्लिकेशन ओपन करके आप चला सकते हैं इस तरह से इस तरह से आप अपने मोबाइल में स्क्रीन चला सकते हैं दोस्तों वीडियो कैसा लग वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सेर कीजिए मिलते आपको नेश्ट वीडियो में